हेलो दोस्तों, अगर आपका फ़ोन बीच बीच में हैंग हो जाता है या बहुत ही स्लो चलता है तो आज मैं एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आपके फ़ोन की स्पीड फास्ट हो जाएगी। आपका मोबाइल फास्ट वर्क करने लगेगा। मोबाइल की मेमोरी स्पीड बढ़ जाएगी। जैसे कि आपने नया मोबाइल लिया हो, आपके मोबाइल के सारे Virus Remove हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन बिल्कुल नया ख़रीदा जैसा फ़ोन बन जाए तो आपको इसके लिए अपने मोबाइल को रीसेट करना होगा। बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी इसे बड़ी आसानी से कर सकता है। फ़ोन रीसेट करने से पहले आपको दो काम कर लेना है। पहला, अपने ज़रूरी डाटा का बैकअप ले लेना है। इससे आपकी ज़रूरी कॉन्टैक्ट, मैसेज और फ़ोटो सेव रहते हैं। और दूसरा, आपको अपने मोबाइल में से सिम कार्ड और एसडी कार्ड निकाल देना है। factory reset करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करने पर आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको बैकअप माई डाटा को ऑन कर देना है। बैकअप माई डाटा को ऑन करने से आपका डाटा गूगल सर्वर में सेव हो जाता है और जब फ़ोन रीसेट हो जाता है तो आप डाटा को रिस्टोर कर सकते हैं। आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना है और फिर यहाँ से बैक चले जाना है। फिर यहाँ पर आपको दूसरा जो काम करना है वह है ऑटोमेटिक रीस्टोर को ऑन कर देना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे चले जाना है। यहाँ पर आपको factory data reset का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, हर एंड्रॉयड फ़ोन एक दूसरे कंपनी से थोड़ा अलग होता है, लेकिन सभी फ़ोनों में ये ऑप्शन आपको ज़रूर मिलेगा। factory data reset पर क्लिक करते ही इस तरह की एक स्क्रीन आ जाती है। इसमें लिखा हुआ है कि आपके फ़ोन की सारी इंटरनल स्टोरेज डाटा और साथ-साथ आपका गूगल अकाउंट डिलीट हो जाएगा। आपके फ़ोन की सिस्टम और ऐप डाटा सब डिलीट हो जाएगा। आपके फ़ोन की सारी सेटिंग्स हट जाएगी। आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं वो सब डिलीट हो जाएंगे। उनको फिर से प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। इसके अलावा म्यूजिक, पिक्चर्स, वीडियोस और दूसरे सभी फाइल्स डिलीट हो जाएंगी। यहाँ हम ऑफिस, गूगल अकाउंट, फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में लॉगिन हैं। फ़ोन रीसेट करने से वह हट जाएगा, जिसे आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। अब यहाँ रीसेट डिवाइस का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ऐसा करने से आपके फ़ोन का सभी डाटा परमानेंट डिलीट हो जाएगा। अब आपको यहाँ करंट पिन डाल देना है और फिर डन पर क्लिक कर देना है।
यहाँ चेतावनी दी गई है कि factory data reset से आपकी सारी निजी जानकारी और डाउनलोड की गई एप्लीकेशंस डिलीट हो जाएंगी और आप इसे किसी भी तरह से रिकवर नहीं कर पाएंगे। तो चलिए हम डिलीट ऑल पर क्लिक कर देते हैं। डिलीट ऑल पर क्लिक करते ही आपका फ़ोन शट डाउन हो जाएगा। फिर कई बार रीस्टार्ट होगा। कुछ ही देर में आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा। सारी प्रोसेस होने में करीब 10 मिनट का समय लगेगा। दोस्तों, बस आज की वीडियो में इतना ही। मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको अपना फ़ोन रीसेट करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.